दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं urmilesh. ये जो बुल्लीबाई एप और इसके पहले सुल्ली डील ऐप, ये जो मामले प्रकाश में आए और बुल्लीबाई जो ऐप का मामला अभी चर्चा में है, गिरफ्तारियाँ भी हो चुकी हैं दोस्तों, इससे क्या साफ होता है? हमारे समाज में जिस तरह नफरत का माहौल तैयार किया गया है कुछ वर्षों से, मैं ये नहीं कहूंगा कि नफरत पहले नहीं थी, विभाजन पहले नहीं था, घृणा और द्वेष पहले नहीं था। हमारे समाज में निश्चित रूप से ये तमाम बुराइयाँ पहले से रही हैं। अलग-अलग धर्मों नहीं बल्कि एक ही धर्म के अनेक लोगों, अनेक जातियों, अनेक उपजातियों के बीच रही हैं। ये वर्ण व्यवस्था का ढांचा ही कुछ ऐसा है। लेकिन हाल के कुछ वर्षों से जिस तरह अल्पसंख्यक समुदाय के, खासकर मुस्लिम लोगों के विरुद्ध जो माहौल बनाया गया है और खुलेआम जिस तरह से राजनीतिक स्तर के लोग अपने आप को समाज के जिम्मेदार कहने वाले लोग जिस तरह की बातें करते रहे, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, सोशल मीडिया के अनेक अन्य प्लेटफॉर्म्स के जरिए जिस तरह से संविधान की धज्जियाँ उड़ाते हुए राजनीतिक विमर्श को गंदला किया गया है, उसका असर अब दिखाई देने लगा है। मैं नहीं जानता कि उत्तराखंड के उधमपुर, उधम सिंह नगर, रुद्रपुर, कोटद्वार या बंगलुरु से गिरफ्तार किए गए जो युवा हैं, जिनमें लड़के भी हैं, लड़कियाँ भी हैं, जिसमें विशाल कुमार झा भी हैं और जिसमें श्वेता सिंह भी एक हैं, और भी कई लोग हैं। तो ये लोग जो हिरासत में अभी तक लिए गए हैं, जिनको मुंबई पुलिस ने एफआईआर जो दर्ज हुई थी कुछ दिन पहले, उसके ही पड़ताल के दरमियान इनको प्रथम दृष्टया अगर दोषी पाया है तो अपनी पड़ताल को आगे बढ़ाने के लिए इनको हिरासत में लेना उसने जरूरी समझा और अनेक जगहों पर छापेमारी करके दूसरे दूसरे प्रदेशों में जा करके लोकल पुलिस की सहायता से उनको हिरासत में लिया। ये कौन लोग हैं? मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि ये किसी पार्टी के भेजे हुए लोग हैं, मेरे पास ऐसा कोई प्रमाण नहीं है दोस्तों।
पुलिस के पास अगर ऐसा कोई प्रमाण बाद में आएगा तो हम उस पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन आज जब मैं आपके सामने टिप्पणी कर रहा हूँ तो मेरे पास ऐसा कोई प्रमाण नहीं है कि इन लोगों को जो गिरफ्तार किए गए हैं, जिनको अब तक पुलिस मान रही है कि ये दोषी हैं, ये किसी पार्टी के, किसी संगठन के सदस्य हैं या किसी के कहने पर कर रहे हैं, मैं अभी ऐसा नहीं कह सकता। लेकिन मैं ये बात दावे के साथ कह सकता हूँ कि जो पिछले कुछ वर्षों में इस समाज का, हमारे महादेश का जिस तरह माहौल खराब किया गया है, जिस तरह समुदायों और धार्मिक जो अलग-अलग पहचान के लोग हैं उनके विरुद्ध या उनके बीच में एक विद्वेष पैदा किया गया है, दरार को और बढ़ाया गया है, निश्चित रूप से उस पूरी प्रक्रिया की ये प्रोडक्ट है। उसी प्रक्रिया के तहत इस तरह के मिजाज और इस तरह की मानसिकता का जन्म 18 साल की एक युवती के दिमाग में भी ये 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 वायरस आ जाता है। जिनकी उम्र पढ़ने की है, समाज को समझने की है, वो समाज में नफरत के वाहक कैसे बन जाते हैं? जिन्हें इंजीनियरिंग की पढ़ाई करनी है, निर्माण में लगना है, राष्ट्र निर्माण में, वो विध्वंस के दूत कैसे बन जाते हैं? उन्हें क्या मिलता है? मैं नहीं जानता कि उनको कुछ मिलता है कि नहीं। अगर मिलता होगा तो ये पुलिस बताएगी बाद में। लेकिन मैं इस बात को अच्छी तरह जानता हूँ कि उन्हें इन इसमें सुख विद इन द कोर्ट मिल रहा है। ये कौन सा सुख है? पूरे समाज को दुखी करने के बाद ये कौन सा सुख है जो उनको मिल रहा है? नफरत का सुख, घृणा का सुख, कट्टरता का सुख, आत्महंता होने का सुख, ये कौन सा सुख है? लेकिन जिस सेटिस्फैक्शन के लिए with in the court again ये वो कर रहे हैं, ये कहाँ से बना है? जब बड़े लोग जो जनता के नुमाइंदे अपने को मानते हैं, जब वो कहते हैं मारो, गोली मारो, और आगे जो बात है वो डॉट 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 समझिए, क्योंकि मैं वो गालियाँ आपके सामने नहीं दे सकता। जब लोग सीधे किसी धर्म विशेष का नाम लेकर कहते हैं कि उनके लोगों को साफ करो, जब लोग कहते हैं कि उन्नीस दो हज़ार सत्रह से पहले और 2017 के बाद का क्या फर्क है, और एक ही तरह के लोगों को दिखाते हैं, एक ही तरह के लोगों को दिखाते हैं, एक ही पहचान के लोगों को दिखाते हैं, धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर क्या पाँच या सात या छह या चार सालों के फर्क को रेखांकित किया जाना चाहिए? श्मशान, यमराज, ठोंक देना, ये तमाम तरह के जो जुमले उछाले गए हैं हाल के समय, वो क्या कहते हैं? विपक्ष के नेताओं को लगातार कलंकित करने के लिए, अपमानित करने के लिए, उनके बारे में अनाप शनाप बातें करने के लिए जो कैंपेन व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में चलाए गए हैं, चाहे वो राहुल गांधी हों, अखिलेश यादव हों या कोई अन्य नेता, वो क्या बताते हैं? अब मुझे अच्छी तरह याद है, एक बार व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में एक संदेश वायरल किया गया। वो क्या था मालूम है? वो मालूम, वो ये था कि अखिलेश यादव ने नेताजी को चांटा मारा, यानी अपने पिता को। इसे वायरल किया गया, एकदम झूठा। लेकिन मुग्ध हो गए कुछ लोग। जो लोग मुग्ध हो गए उससे, उसको खूब प्रसारित किया। यहाँ तक कि बड़े बड़े नेता, बड़े बड़े दिग्गज भी उसकी चर्चा अपने समर्थकों और आईटी जो सेल के लोग हैं उनकी कॉन्फ्रेंस में करने लगे और व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की महिमा का बखान करने लगे। ये भी कहने लगे कि सच्चा हो या झूठा, कच्चा हो या मीठा, इस तरह की, इस तरह के जुमले उछालने लगे कि कैसे संदेश महान होते हैं, कैसे संदेशों की ताकत होती है, इसका क्या उपयोग हो सकता है। अब बताइए, सच्चा हो या झूठा, कच्चा हो या मीठा। फिर बाद में ये भी जोड़ रहे हैं कि मैं झूठ के लिए नहीं कह रहा हूँ। क्या इसका मतलब है? मतलब ये दोस्तों कि ये जो कुछ हो रहा है आज समाज में, आज तो मान लीजिए कि सौ से अधिक मुस्लिम महिलाएँ जो मुखर हैं समाज में, जिनकी एक पहचान है, जिनकी एक समझ है, जो अपने समाज को बचाना चाहती हैं, जो संवैधानिक लोकतंत्र चाहती हैं, उसकी रक्षा के लिए आवाज उठा रही हैं, उनको बदनाम करने के लिए, उनको, उनको उनकी मर्यादा का हनन करते हुए इस तरह की बातें कही जा रही हैं, उनकी नीलामी का संदेश प्रसारित किया जा रहा है। और किन लोगों द्वारा? मैंने फिर पहले जैसे कहा कि कोई 18 साल का है, कोई 20 साल का है, कोई 22 साल का है, कोई बिहार से पढ़ने गया है। विशाल कुमार झा बिहार के रहने वाले हैं, जो बंगलुरु में हैं, वहाँ जाकर मुंबई पुलिस ने उनको अरेस्ट किया। उसी तरह से श्वेता सिंह मूलतः बुलंदशहर की हैं, जैसा बताया गया है पुलिस द्वारा, लेकिन उनका परिवार कईयों साल से रुद्रपुर में है, उत्तराखंड के।
अखबारों में यह भी खबर है कि पिछले कुछ समय से वो इंटरनेट आधारित जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उन पर काफ़ी एक्टिव थी। ये उनके परिवार के किसी व्यक्ति ने कहा है। किसी ने यह भी बताया है, जो पुलिस सूत्रों के हिसाब से खबर छपी है, कि वो हिंदुत्ववादी कट्टरता के काफ़ी नज़दीक होकर बातें करती थीं, उनके दिमाग में ये सब चीज़ें आई, आई थीं। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि उनको कोई हिंदुत्ववादी नेता, कोई संगठन, कोई पार्टी पैटर्नाइज कर रही हो, बिल्कुल नहीं। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं, मेरे पास प्रमाण नहीं है इसका। लेकिन जो मैं फिर बार बार कह रहा हूं कि जो क्रिएट किया गया है माहौल, जिस तरह का समाज हम बना रहे हैं, उसमें श्वेता या विशाल कुमार झा, ये तमाम, ये तो दो तीन नाम केवल सामने आए हैं। न जाने ये तांता कहां तक जाता है, ये श्रृंखला कहां तक जाती है, इसे कोई नहीं जानता। ये भी कोई नहीं जानता कि ये पड़ताल कहां तक जाएगी, हो भी पाएगी कि नहीं हो पाएगी। क्योंकि जो सुल्ली डील्स का मामला आया था उस वक्त भी लगा था कि शायद कुछ चीजें सामने आएंगी, इन पर विराम लगेगा, लेकिन कुछ भी नहीं ऐसा किया गया जिस पर भी, जिससे कि विराम लगता। कुछ एक महीने पहले की बात है, छह सात महीने पहले हुआ। और भी न जाने कितने लोगों के खिलाफ क्या-क्या नहीं बातें उड़ाई गई। तमाम जो देश के पत्रकार हैं, बुद्धिजीवी हैं, लेखक हैं, हम सबके खिलाफ बहुत सारे दुष्प्रचार किए जाते हैं। हम लोग मान कर चलते हैं कि ये तो नियति है, जो माहौल बना दिया गया है देश का, जो समाज का माहौल बना दिया गया है। जब नेहरू को नहीं छोड़ रहे हैं, जो आज से न जाने कितने सालों पहले दिवंगत हो गए, उनके बारे में घिनौनी बातें, ऐसी बातें जो तथ्य की बात तो छोड़िए, जो कल्पना में भी कोई नहीं कर सकता, कोई भी संजीदा आदमी, उस तरह की बातें लिखी जाती हैं। लेकिन जो लोग सचमुच लेखक हैं, बुद्धिजीवी हैं, उनको बने बनाए, बनाए हुए क्रिएटेड कुछ मामलों को लेकर उनको अरेस्ट कर लिया जाता है। मन मर्जी, मन माफिक स्कैम, मन माफिक षड्यंत्र, उसकी तमाम थ्योरीज तलाशी जाती हैं ताकि किसी आनंद तेलतुंबड़े को गिरफ्तार कर लिया जाए, किसी सुधा भारद्वाज को अंदर कर दिया जाए, अभी अभी उनको जमानत मिली, किसी गौतम नवलखा को खूंखार आतंकवादी बता दिया जाए। लेकिन ये समाज में जो विष फैलाने वाले लोग हैं, जहर फैलाने वाले लोग हैं, इनके बारे में नरमी दिखाई जाती है।
क्योंकि लगता है कि जिस माहौल के ये उत्पाद हैं, उस माहौल को आगे बढ़ाने में ये उपकरण के तौर पे काम कर रहे हैं, काम करेंगे। और ये एक महज संजोग है या इसके पीछे कोई कहानी है कि जब कोई राजनीतिक प्रक्रिया अपने समाज में हो रही होती है या नजदीक होती है तो इस तरह के शिगुफे, इस तरह के वारदात, इस तरह के मामले जरूर सामने आते हैं। अब पंजाब में चुनाव होना है तो ये जो ऐप का संचालन करने वाले लोग हैं, उन्होंने अपने फर्जी ट्विटर हैंडल से और तमाम प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करते हुए कुछ यूँ पेश किया अपने को कि जैसे मानो वो कोई खालसा पंथ के समर्थक है, वो सिख है या कि वो खालिस्तानी है। ऐसे चिन्हों का प्रयोग किया गया जो आमतौर पे सिख समाज इस्तेमाल करता है। तो क्या हम मानकर चलें कि पंजाब के चुनाव से इसका कोई कनेक्शन है? किसी भी तरह के राजनीतिक इस्तेमाल का क्या ये हक हथकंडा है? ठीक उसी तरह से उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के चुनाव हैं, तो ऑपरेट करने वाले जो लोग हैं उनमें कुछ उत्तराखंड में हैं। अब मेरे पास इस बात का अभी तक कोई ठोस साक्ष्य नहीं है कि क्या इसके पीछे कोई चुनावी एंगल भी है, लेकिन ये बात मैं पूरे अपने अनुभव की रोशनी में कह सकता हूँ कि पता नहीं क्या बात है कि जब कोई राजनीतिक परिघटना होती है या होने वाली होती है, खासकर चुनाव जैसी या कोई बड़ा फैसला होने वाला होता है, तो ऐसी गतिविधियाँ तेज हो जाती हैं। कभी सरहद की गतिविधियाँ तेज हो जाती हैं, कभी समाज की गतिविधियाँ तेज हो जाती हैं। दोस्तों, यकीनन कई लोग ऐसे हमारे समाज के हैं जिनको मालूम नहीं रहता है कि वो जो ऐसा कर रहे हैं इसका क्या खामियाजा भुगतना पड़ेगा पूरे समाज को। वे सचमुच नहीं जान रहे होते हैं कि वो कितना बड़ा गुनाह कर रहे हैं पूरे देश के साथ, पूरे समाज के साथ और अपने आप के साथ। लेकिन यकीनन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो जानते होते हैं कि वो जो कर रहे हैं वो वाकई बड़ा गुनाह है। अब ये तो कोई नहीं कह सकता कि नथुराम गोडसे को नहीं मालूम था कि वो महात्मा गांधी की नृशंस हत्या करके क्या कर रहा है। उसे सब कुछ मालूम था, सब कुछ मालूम था। लेकिन बहुत ऐसे लोग होते हैं जो इस्तेमाल कर लिए जाते हैं, जिन्हें सचमुच नहीं मालूम होता है कि वो क्या कर रहे हैं। और जब समाज में बड़े पैमाने पर विष फैला दिया गया होता है, जहरीला माहौल बना दिया गया होता है, तो जहरीले माहौल के आगोश में न जाने कितने मासूम लोग खतरनाक चेहरों के साथ पेश आते हैं। वे विस्फोटक बन जाते हैं, वे दुर्भावना के दूत बन जाते हैं, वे नफरत के औजार बन जाते हैं। आज वैसा ही कुछ माहौल है। बिल्कुल आखिर में मैं पूछना चाहता हूं कि सुल्ली डील्स मामले में कुछ भी नहीं किया गया। अभी भी सरकार के जो बड़े ओहदेदार हैं वो कुछ नहीं बोल रहे हैं। और तो और जो देश के मुख्य धारा टेलीविजन चैनल हैं वह भी कुछ खास नहीं बोल रहे हैं, इक्का दुक्का को छोड़कर। ऐसा लगता है कि जैसे ये कोई बड़ी खबर ही नहीं है। लेकिन उनको सैल्यूट करना चाहिए, खासकर अंग्रेजी अखबार वालों को, कि सचमुच इसमें वो न केवल सनसनी देख रहे हैं बल्कि एक खतरा भी देख रहे हैं। अच्छे एडिटोरियल भी लिख रहे हैं, सरकार और समाज को उचित सलाह भी दे रहे हैं। लेकिन टेलीविजन पर इन चीजों पर चर्चा फिलहाल कम है। क्यों कम है, इसका अर्थ समझिए, इसका मर्म समझिए। लेकिन उससे ज्यादा चिंता इस बात की है कि सियासत के सबसे ऊंचे ओहदों पर बैठे हुए लोग इस पर क्यों नहीं रिएक्ट कर रहे हैं, इंटरवेंशन क्यों नहीं समय पर हो रहा है। मुंबई के प्रशासन को भी, महाराष्ट्र सरकार, खासकर महाराष्ट्र के प्रशासन को भी इस बात की तारीफ करनी पड़ेगी कि उन्होंने जैसे भी हो उन्होंने हस्तक्षेप किया है। अब देखिए कहां तक ये मामला जाता है। तो इन्हीं शब्दों के साथ आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।